नमस्कार दोस्तों, इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत खराब खबर आ रही है that India में एक बार फिर से जम्मू एंड कश्मीर में फिर से एक बार से terrorist attack हो चुका है। जम्मू एंड कश्मीर जब से यूनियन टेरिटरी बन गया था तो ऐसा माना जा रहा था कि वहां पर थोड़ी शांति आ गई है। जब से 370 हटाया गया उसके बाद से जो मिलिट्री पर्सनल्स थे, जो वहां पर सारी प्रिपरेशंस थी मिलिट्री की, वो काफ़ी पुख्ता थी। और पुलवामा अटैक के बाद से ऐसा माना जा रहा है कि पहली बार फुल फ्लेजेड तरीके से सक्सेसफुली कोई अटैक जम्मू एंड कश्मीर में फिर से कर दिया गया है। क्योंकि ये बेसिकली terrorist attack किस ग्रुप ने किया है अभी तक इसकी जानकारी कंप्लीटली मिली नहीं है। जितना ऑफिशियल्स ने बताया उन्होंने सिर्फ ये बताया है कि बेसिकली एक जो कॉन्वॉय था इंडियन एयरफोर्स का वो गुजर रहा था जम्मू एंड कश्मीर के पुंछ डिस्ट्रिक्ट से। अभी मैं आगे आपको समझाऊंगा इस सारे डिस्ट्रिक्ट के बारे में। तो वो गुजर रहा था पुंछ डिस्ट्रिक्ट से और उसके ऊपर अचानक से एक अटैक हो गया। उसमें किसी भी अच्छी बात खबर यह है कि उसमें किसी भी हमारे मिलिट्री पर्सनल कोई भी शहीद नहीं हुआ। उसमें सिर्फ कुछ मिलिट्री पर्सनल्स हैं जो कि इंजर्ड हुए हैं, माइनरली इंजर्ड हुए हैं, कोई बहुत ज़्यादा मेजर इंजरी भी नहीं है उनको। और जो हमारी राष्ट्रीय राइफल्स स्टेशन है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में, जो कि काफ़ी डेडली और काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है, वो यूनिट राष्ट्रीय राइफल्स की, उन्होंने अपने सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिए। बहुत जल्दी जिन्होंने ये अटैक किया है उनको न्यूट्रलाइज कर दिया जाएगा। देखो, बात ये नहीं है कि ये अटैक हुआ है, बात ये है कि ये अटैक अभी ही क्यों हुआ है after Pulwama. So if you see कि अभी जो है सिचुएशंस काफ़ी नॉर्मलाइज होना शुरू हुई हैं। अब वहाँ के लोग जो हैं वहाँ के लोकल मुद्दों के बारे में बात करना शुरू किए, because सी वहाँ के लोगों को समझ में आ चुका है अभी तक कि अभी तक वहाँ पर जो पॉलिटिकल स्पीयर था पूरा वो सेपरेटिस्ट लीडर्स ने बनाया हुआ था। बहुत सारे separatist leader Jammu and Kashmir से निकल करके आए हैं, जिसमें से सबसे प्रमुख यासीन मलिक जो कि अभी जेल में है, जेकेएलएफ का हेड था और उसको एक पूरे तरीके से वो एक सेपरेटिस्ट लीडर था। तो ऐसे लीडर्स जब वहाँ से पॉलिटिक्स कर रहे थे तो वो हमेशा से उनका इंक्लाइनेशन हमेशा से पाकिस्तान की तरफ रहता था और इसीलिए उन लोगों ने वहाँ की मतलब जनता के साथ बहुत गलत किया। वहाँ के यूथ्स को बर-, बरगलाना, उनको गलत तरीक़ों से आतंकवाद में ज्वाइन करवाना, उनको पैसे देना, स्मगलिंग करवाना, आर्म्स की स्मगलिंग करवाना, ये सारी चीज़ें वो वहाँ के यूथ से करवाया करते थे। तो इसी वजह से वहाँ का जो डेवलपमेंट होना चाहिए था, जो लोकल लेवल पर डेवलपमेंट होना चाहिए था, वो हुआ नहीं और उसी लिए वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा उस टाइम पर terrorist attack हुआ करते थे। लेकिन आप देखोगे साल 2019 के बाद से वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा शांति हो चुकी है और जो डिस्टर्ब्ड एरिया भी है वहाँ पर भी शांति हो चुकी है और कभी terrorist attack ऐसा हुआ नहीं। अब जो ये वाला terrorist attack हुआ है पुंछ डिस्ट्रिक्ट में, तो ये समझने वाली बात है। देखो, आपको मैं मैप के थ्रू समझाता हूँ कि एक्चुअल में हुआ क्या है। अब हुआ क्या है, ये देखो पॉलिटिकल मैप है जम्मू एंड कश्मीर का। अब यहाँ पर जो ये वाला एरिया आप देख रहे हो ये पुंछ डिस्ट्रिक्ट है और ये जो पुंछ डिस्ट्रिक्ट है इसके जो बाद वाला एरिया है जो यहाँ पर दिखाया नहीं, ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है। पाकिस्तान ने इलीगली ये एरिया ऑक्यूपाई करा हुआ है और ये मीरपुर डिस्ट्रिक्ट कहते हैं इसको। और यही मीरपुर डिस्ट्रिक्ट से जितना भी इन्फिल्ट्रेशन होता है, पाकिस्तानी जो टेररिस्ट हैं जो कि घुसते हैं इंडिया के अंदर में, वो इसी मीरपुर डिस्ट्रिक्ट के थ्रू पुंछ, दो जगह है, पुंछ डिस्ट्रिक्ट है और बगल में आपको बारामूला डिस्ट्रिक्ट दिख रहा होगा, ये बारामूला डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर घुस करके आते हैं। वहाँ पर पूरे कैंप्स, ट्रेनिंग कैंप्स लगाए जाते थे, एक टाइम पर लगाए जाते थे। आजकल तो ये ट्रेनिंग कैंप्स सब न्यूट्रलाइज कर दिया है आर्मी ने, लेकिन यहीं से सारी इन्फिल्ट्रेशन होती है, इतना आप समझ लो, मीरपुर डिस्ट्रिक्ट के थ्रू। अब यहाँ पर ये वाला एरिया है जो ना कश्मीर का पूरा ऊपर वाला, ये अगर आप पूरा देखो तो नीचे आपको जो दिखाई दे रहा होगा ये जम्मू सिटी है, उसके बाद ये उधमपुर है, उसके बाद ये सांबा है, कठुआ है, डोडा है, ये सब शांत इलाके हैं। यहाँ पर ईजिली इलेक्शंस भी होते हैं, ईजिली यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव्स भी चुन करके आते हैं, कोई बहुत ज़्यादा इशू नहीं है। लेकिन ऊपर का जो एरिया है पुंछ, बारामूला, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा पुलवामा, जहाँ पर अटैक हुआ था पुलवामा में। उसके बाद ये आपको बगल में अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट दिख रहा होगा, बडगाम डिस्ट्रिक्ट दिख रहा होगा, ये कुलगाम डिस्ट्रिक्ट दिख रहा होगा। ये सब डिस्टर्ब्ड एरियाज हैं बिकॉज यहाँ से इन्फिल्ट्रेटर्स आते हैं, अंदर घुसते हैं और फिर वो अंदर घुस करके अंदर से अंदर घुसते चले जाते हैं और बहुत पैनी पैठ बना लेते हैं। अब यहाँ पर टेररिज्म इतना ज़्यादा है क्यों इस वाले एरिए में, जो पूरा मैंने आपको दिखाया बारामूला, पुंछ, अनंतनाग, ये सब एरिए में इतना टेररिज्म है क्यों, आप इसको समझिएगा। देखो अभी तक कश्मीर के अंदर में अगर आप देखोगे जो फेमस ऑर्गेनाइजेशंस आपको पता है, जैसे लश्कर तैयबा है, लश्कर तैयबा पाकिस्तान बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन था। तो Lashkar Taiba was not so effective in Kashmir, उतना इफेक्टिवली उन्होंने नहीं काम किया। बट कश्मीर से ही एक लोकल ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी सेपरेट करने के लिए, सेपरेटिस्ट लीडर्स ने मिल करके बनाई थी, उसको पूरा सपोर्ट दिया गया था। और जो हुर्रियत ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, उस हुर्रियत के के बाद ही ये हिजबुल मुजाहिदीन नाम की ऑर्गेनाइजेशन एक बनाई गई थी, जिसने बहुत सारे terrorist attack इंडिया के अंदर में किए। और ये हिजबुल मुजाहिदीन जो ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी, इसका जो सरगना था, इसका जो हेड था, वो था सैयद सलाउद्दीन। अभी मैं आगे आपको दिखाता हूँ सैयद सलाउद्दीन कौन है। देखिए सैयद सलाउद्दीन ये पर्सन है और इसको यूएस ने भी ग्लोबल टेररिस्ट घोषित किया हुआ था। तो सैयद सलाउद्दीन की आपको मैं एक बात बताता हूँ कि ये सैयद सलाउद्दीन, आप शॉक्ड हो जाओगे ये बात जान करके कि इसने 1987 के अंदर में, ये उस समय भी टेररिस्ट था, ये उस समय पर भी मतलब ऐसे ऐसे ये लीडर था, लेकिन ऐसे ऐसे सेपरेटिस्ट भाषण देता रहता था, पूरे कंट्री को पता था कि ये सेपरेटिस्ट लीडर है। सैयद सलाउद्दीन को सेपरेटिस्ट लीडर होने के बावजूद एक प्रमुख पार्टी ने उनको इलेक्शन में कंटेस्ट करने के लिए 1987 में टिकट ऑफर किया था कांग्रेस पार्टी ने। वो कांग्रेस से एमएलए होता आज की डेट में अगर कांग्रेस ने अपना टिकट वापस नहीं लिया होता। अब हुआ क्या, कांग्रेस ने उनको टिकट दिया था, बडगाम डिस्ट्रिक्ट से दिया था। अब देखो बडगाम डिस्ट्रिक्ट जो आपको दिख रहा होगा, यहाँ पुंछ के जस्ट बगल में ये बडगाम डिस्ट्रिक्ट है। अब जो ये बडगाम डिस्ट्रिक्ट है, ये सब डिस्ट्रिक्ट बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब्ड हैं पुंछ वाला। तो अभी जो अटैक हुआ है वो पुंछ में हुआ है, बडगाम। तो ये बेसिकली ये माना जाता है कि जो पूरा एरिया है ये हिजबुल मुजाहिदीन का एकदम गढ़ है। जो पुंछ वाला एरिया है, अनंत वाला एरिया है, बारामूला, बडगाम, पुलवामा, ये सब एरिया हिजबुल मुजाहिदीन के बिल्कुल गढ़ हुआ करते थे एक टाइम पर। आज भी हैं, आज भी लोकल लेवल पर कुछ कुछ जो छोटे मोटे टेररिस्ट हैं वो सब छुपे हुए हैं, क्योंकि बाकी सबको तो एलिमिनेट कर दिया गया है। बुरहान वानी का आपने सुना होगा कि बुरहान वानी का एनकाउंटर हुआ था। वो बुरहान वानी भी हिजबुल मुजाहिदीन से आता था, वो बिल्कुल हिजबुल मुजाहिदीन का पोस्टर बॉय हुआ करता था और वो भी इसी एरिया में काफ़ी एक्टिव था बुरहान वानी। तो यहाँ पर जब अभी अटैक हुआ है पुंछ में, तो जाहिर सी बात है इस अटैक को श्योरली श्योरली हिजबुल मुजाहिदीन से आप जोड़ करके देख सकते हो। तो मैं आपको बता रहा था कि सैयद सलाउद्दीन ने 1987 में कंटेस्ट किया था, उसने कॉन्टेस्ट तो किया था, लेकिन हालांकि हुआ क्या था कि कांग्रेस का उस समय पर अलायंस हो गया था नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी के साथ, नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी जो कि फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला लोग, इन लोग की अब्दुल्लास की पार्टी है, उनके साथ कॉन्फ्रेंस हो गया तो उन्होंने बडगाम की सीट मांग ली थी। तो इसी वजह से सैयद सलाउद्दीन ने कांग्रेस के टिकट पर चुनाव नहीं लड़ा था, उसने चुनाव लड़ा था मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट के टिकट पर, क्योंकि कांग्रेस को अपना टिकट उससे वापस लेना पड़ गया था क्योंकि उनका अलायंस हो गया था नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ, इसी वजह से। अदरवाइज वो आज एमएलए बन करके बैठा होता एक आतंकवादी, आप समझ लीजिए। तो ये स्थिति जम्मू एंड कश्मीर में है, क्योंकि देखो कभी भी ना कोई बाहर की कंट्री से आके आपकी कंट्री को नहीं बर्बाद कर सकता। जो आपकी कंट्री के गद्दार होते हैं, जो आपकी कंट्री के सेपरेटिस्ट होते हैं, वही सारी चीज़ें करते हैं। जैसे आप खालिस्तान देखो, खालिस्तान में उठाओ आप किसी भी पर्सन को उठा लो, सारे इंडियन नेशनल्स हैं, कोई तो बाहर का नहीं है उसमें, कोई बाहर का पर्सन नहीं है, सारे इंडियन नेशनल्स हैं, सब बाहर भागे हुए हैं कनाडा, यूएस, तो वो खालिस्तान खालिस्तान चिल्लाते रहते हैं। जो सिख यहाँ पर इंडिया के अंदर में रहते हैं उनके मुँह से आपने कभी खालिस्तान नहीं सुना होगा। तो दैट इज़ द पॉइंट कि ये जो लोकली डेवलप होते हैं इनको इनको एलिमिनेट करना चाहिए सबसे पहले, और यही लोग बड़ी मात्रा में यूथ्स को मोबिलाइज करके ले जाकर के आतंकवाद में ज्वाइन कराते हैं। तो I hope आपको ये पूरा अटैक का समझ में आ गया होगा, किस जहाँ पे पुंछ डिस्ट्रिक्ट में अटैक हुआ है, उसके आसपास का एरिया कैसा है और किस तरीके से वहाँ पर अब अपना आर्मी ऑपरेशंस डालेगी। तो इसमें श्योर शॉट ये है कि हिजबुल मुजाहिदीन को कहीं ना कहीं इसमें टारगेट किया जाएगा आर्मी द्वारा और बहुत सारे न्यूट्रलाइज आतंकवादियों को कर किया जाएगा इस अटैक के बाद से। तो I hope आपको ये पूरा आर्टिकल समझ में आ गया होगा। वीडियो को एंड करने से पहले unacademy टीम की तरफ से एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है दैट हमने अपना UPSC CSE का बिगेस्ट एवर इवेंट किया था जिसका नाम था मंजिल 2024, और इस इवेंट में हमने एक अनाउंसमेंट करी थी कि जो हमारा UPSC CSE का कोर्स फीस है जो कि 75,000 हुआ करता था, उसको हमने कम करके 24,999 कर दिया है। तो आपको इस फीस में बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन हमारी बेस्ट फैकल्टीज दे रही होंगी और इसी फीस में आपको ये सारे बैचेस जो मैं आगे बताने वाला हूँ वो सब मिलेंगे। आपको सिंपली क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया, उस लिंक पर क्लिक करिए, मंजिल 24 ये आप कैप्स लॉक में टाइप कर दीजिए, आपको डिस्काउंटेड प्राइस शो होने लगेगा। अब इस प्राइस में आपको हमारा Aarambh Batch मिलेगा, ये इंग्लिश मीडियम का बैच है, इसमें Prateek sir, Sudarshan sir, Mrunal sir जैसी फैकल्टीज आपको पढ़ा रही होंगी। उसके बाद अगर आप सिर्फ इंग्लिश मीडियम में पढ़ना चाहते हो तो आपके लिए Triumph Batch है जिसमें सरमत सर, चेतन सर जैसी फैकल्टीज आपको पढ़ा रही होंगी। उसके बाद अगर आप सिर्फ हिंदी मीडियम में पढ़ना चाहते हो तो आपके लिए लक्ष्य बैच है जिसमें अनुज सर, मधुकर सर जैसी फैकल्टीज आपको पढ़ाएंगी और वेरीड ऑप्शनल कोर्सेज भी हैं हमारे पास जिसको आप हमारी वेबसाइट पर चेक कर सकते हो। तो I hope आपको ये पूरा आर्टिकल समझ में आ गया होगा, हिजबुल मुजाहिदीन का जो पूरा सेंटर एरिया है, जो गढ़ है उनका, वो समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.